हेलो एवरीवन, एक नई वीडियो में आप सभी साथियों का बहुत बहुत स्वागत अभिनंदन है। और अगर आप लोग दोस्तों CTET का एग्ज़ाम देने के लिए तैयारी कर रहे हैं, यूपी टेट या आपका सुपर टेट हो, तो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट CTET के लिए रहने वाली है ये वीडियो, जिसमें कि मैं आप सभी को टैग वर्ड के बारे में बताने वाला हूँ। आ, अगर आप लोगों की तैयारी भी थोड़ी सी कम है, मान लीजिएगा मान किसी बच्चे की तैयारी थोड़ी सी कम रह गई है, तो वो भी इन टैग वर्ड की मदद से अपने एग्ज़ाम को बेहतर तरीके से क्वालिफाई कर सकता है। तो इस वीडियो में बने रहिएगा, ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं रहेगी, और शेयर भी कर दीजिएगा वीडियो को। नए सिलेबस पर आधारित टैग वर्ड मैंने आप लोगों के लिए तैयार किए हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। पहले दोस्तों मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि कुछ टैग वर्ड होते हैं पॉजिटिव। मान लीजिए आपको कोई क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा है और उसमें बाल केंद्रित लिखा हुआ है, या क्वेश्चन जो है वो बाल केंद्रित की तरफ इशारा कर रहा है, जिसमें कि बच्चे को महत्व दिया जा रहा हो, ठीक है, तो वो क्वेश्चन आपका पॉजिटिव रहेगा, ठीक है, यानी कि समझ लीजिएगा वो आंसर आपको लगाना देखने में कि हाँ वो पॉजिटिव है। तो कुछ पॉजिटिव वर्ड हैं, टैग वर्ड हैं, जैसे कि बाल केंद्रित हो गया आपका, दूसरा हो गया करके सीखना, ठीक है। अगर आप लोग बालक को खुद, खुद से काम करने के लिए दोगे तो वो चीज़ों को ज़्यादा अच्छी तरीके से समझ जाता है, ठीक है। और बालक को प्रेरित भी करना है, बालक को प्रेरित करना है, ये भी आपका टैग वर्ड जो आएगा पॉजिटिव में आएगा। सक्रिय भागीदारिता, ठीक है, बच्चे की सक्रिय भागीदारिता होनी चाहिए, तो ये आपका पॉजिटिव टैग वर्ड है। इसके बाद होगा आपका सम्मान। जैसे आप लोगों ने कई सारे क्वेश्चन पढ़े होंगे, बच्चे की भाषा को सम्मान देना, बच्चे को सम्मान देना, ठीक है, तो ये पॉजिटिव में आता है। महत्व देना या सम्मान देना दोस्तों ये आपका लगभग समानार्थी हो जाएगा। और क्रियाशील, क्रियाशीलता, ठीक है, क्या होगा, क्रियाशीलता। चलिए इसके बाद दोस्तों अग, अगला ऑप्शन रहने वाला है या अगला टैग वर्ड रहने वाला है बढ़ावा देना। देखिए बालक को जितना ज़्यादा बढ़ावा दोगे दोस्तों उतना उसका माइंड एक्टिव रहेगा, और ये भी आपका एक पॉजिटिव में आ जाता है। अगर आपको क्वेश्चन में कहीं दिख जाए, ऑप्शन में दिख जाए पॉजिटिव वर्ड लिखा हुआ, समझ लीजिए वो आपका सही है, यानी कि बढ़ावा देना, समझ लीजिएगा वही ऑप्शन आपका सही है। अवसर देना, बालक को अवसर देना वेरी इंपॉर्टेंट, ये भी आपका आ, सही हो जाएगा। सृजनात्मक, जैसे आपका अपसारी चिंतन होता है ना, अपसारी, अपसारी चिंतन, ये आपका पॉजिटिव है। सृजनात्मक है ना, ये आपका पॉजिटिव है। समावेशी, सभी बच्चों को साथ लेकर शिक्षा प्रदान करना। स्वयं खोज, यानी कि बालक जो है ना स्वयं खोज में लग जाए। इसके बाद जो है वातावरण प्रदान करना, अगर आप लोग बालक को स्वच्छ वातावरण प्रदान कर रहे हो तो आपका सही है ये। साझा करना, ये भी आपका सही है। कल्पना, मैंने आपको बताया था कि अगर बालक कल्पना कर रहा है एक क्वेश्चन आप लोगों ने पढ़ा होगा, अगर बालक बाल विद्यार्थी टीचर से प्रश्न पूछ रहा है कक्षा में, इसका मतलब वो क्रियाशील है और ऐसा करना चाहिए और बालक को प्रश्न पूछने के लिए आप लोग प्रोत्साहित भी करना चाहिए। कल्पना करना, जिज्ञासा, ये आपके सारे के सारे पॉजिटिव वर्ड हैं। चुनौतियाँ शब्द भी आपका एक पॉजिटिव वर्ड आएगा। अनुकूलन, ये भी आपका पॉजिटिव है। उत्पन्न, परामर्श देना, ये आपका पॉजिटिव वर्ड है। एक आपका है सक्रिय अधिगम अनुभव, ध्यान रखिएगा सक्रिय अधिगम अनुभव ये आपका पॉजिटिव वर्ड है, ये आपको ऑप्शन में मिल जाए समझ लीजिएगा वही ऑप्शन सही है। जानकारी एकत्र करना, और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, अगर आप लोग थोड़े से कंफ्यूज हो रहे हैं क्वेश्चन में तो एक बार आप लोग जो है इंग्लिश का वर्जन जरूर देख लिया करें, CTET की बात करूं तो, ठीक है, वहाँ से भी आपका आंसर मिल जाते हैं। विविधता का सम्मान, ये आपका पॉजिटिव में आएगा। प्रकृति की खोज, शैक्षिक भ्रमण और पोर्टफोलियो तो सबसे ज़्यादा पूछा ही जाता है आपका, ठीक है। अगर इंद्रियों का प्रयोग हो रहा है ये भी पॉजिटिव है। काम करना, अन्वेषण पॉजिटिव है ये भी आपका। रुचि और बच्चों का सर्वांगीण विकास करना, ठीक है, इत्यादि वर्ड आ जाएंगे, बस इतने में ही काफ़ी है। लेकिन अभी आप लोग समझिएगा कुछ निगेटिव वर्ड हैं, वो कौन-कौन से हैं। देखिए निगेटिव वर्ड में आपका आता है केवल, अगर आपको ऑप्शन में मिल जाए केवल, लेकिन केवल शब्द भी जो है वो आपका 90% तक ही सही रहता है। कुछ ऑप्शन ऐसे दिए हुए होते हैं जिसमें आपका केवल भी जो है पॉजिटिव बन जाता है, वो आपका डिपेंड करता है क्वेश्चन किस प्रकार से पूछा गया है, ठीक है। कभी आप लोग देखने लगो कि भाई हाँ सर ने तो बता दिया था कि केवल शब्द जो है निगेटिव में आएगा, हम लोग लगा आए और आंसर नहीं मिला आपको, वो आपको क्वेश्चन पर डिपेंड करता है, ठीक है। वैसे 90% तक आपका जो है वो निगेटिव में आता है, मात्र और सिर्फ। भेदभाव नहीं करना है बच्चों में, अगर आप लोग दो बच्चों में भेदभाव करोगे तो दूसरा जो है वो हीन भावना से ही ग्रस्त हो जाएगा। रटना मना है, रटना जो आता है वो आपका निगमन विधि के अंतर्गत आता है। जोड़ देना किसी बात पर, ये भी आपका निगेटिव में आएगा। दंड नहीं देना है, ग्रेडिंग सिस्टम नहीं करना है, ठीक है, भेदभाव नहीं करना, मैंने अभी आपको ऊपर बताया था। चीज़ें सीमित नहीं रखनी है, वाइड रखनी है। सीमित जो आती हैं वो आपकी आती हैं अभिसारी चिंतन में, सीमित आती हैं अभिसारी में, और आउट ऑफ द बॉक्स को बोला जाता है अपसारी। याद करना और परीक्षा, परीक्षा भी आपका निगेटिव वर्ड है भाई। बोझ और हतोत्साहित ये भी आपके निगेटिव हैं। देखिए शिक्षा जो है वो बाल केंद्रित है, ना कि शिक्षा केंद्रित। अगर आपको कहीं पर मिल जाता है शिक्षा केंद्रित और पाठ्य पुस्तक केंद्रित तो यह आपका निगेटिव होगा, ठीक है, क्योंकि शिक्षा जो है वो क्या है, शिक्षक केंद्रित नहीं है, ना ही पाठ्य पुस्तक केंद्रित, वो है बाल केंद्रित। निष्क्रिय निगेटिव में आएगा। लैंगिक असमानता नहीं हो सकती। लैंगिक असमानता का मतलब ये है कि भैया लड़के बाहर का काम करेंगे, लड़की घर का काम करेंगे, तो लैंगिक असमानता हो रही है ना।
कोरी पट्टी, बालक कोरी पट्टी नहीं होता, ना ही बालक जो है कोरी स्लेट होता। अगर बालक स्कूल में आता है तो दोस्तों वो कुछ अपने अनुभव लेकर आता है, ठीक है। तो कुछ मैंने आपको पॉजिटिव और निगेटिव वर्ड बता दिए हैं, आप लोग इनको नोट डाउन करके रख लो और एग्जाम में बहुत ज़्यादा फ़ायदा आपको देने वाले हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you, bye.